नमस्कार दोस्तों आप देखरें विडार 24 न्यूज मैं हूँ आपके साथ जैन शुरुआत करते हैं दोबार की दो बड़ी खबरों के साथ पहले बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के बीते कुछ महीने से साथ जिनिक जगाओं पर नमाज अदा करने का वीडियो खूब वारे है दरसल कुशी नगर में ट्रेन के स्क्लीपर कूच का एक वीडियो शोशल मीडिया पर शेयर हो रहा है वीडियो में ट्रेन से गलियारी कुछ लोग नमाज पढ़ते हुए दिखाए दे रहे हैं ये ट्रेन खड़ा रेले स्टेशन पर खड़ी थी तबी ये नमाज पढ़ है वीडियो में कुछ लोग चादर बिचाता नमाज अदा कर रहे हैं तब ही पीछे और आगे से कुछ लोग आते हैं लेकिन एक सीट पर बैठा हुआ व्यक्ति उन्हें रुखने के लिए बोलता है सीट पर बैठा व्यक्ति कहता है कि रुख जाए या दूसरे गिर्ट से जाए जिसके बाद दोग वही खड़े हो जाते हैं वे काफी देर तक उनके हटने कर इंतजार करते हैं हाला कि पीते वहीने की प्रयागराज ग्रेलवे स्टेशन पर एक नमाज पढ़ने का वीडियो जम कर वाइडल हुआ था इससे पहले लखनाओ के लूलू मौन में भी नमाज पढ़ने का वीडियो काफी वाइडल हुआ जिसके बाद इसको लेकर काफी राजनेतिक ब्यानबाजी भी हुई थी जिसके बाद सीयम योगी आधिकनात्य अधिकारियों से ऐसे मामलों में करवाई करने की बात कही थी दूसरी बड़ी खबर सड़क में चलने वाले के भी एक्सिडेंट हो जाते हैं, कुछ एक्सिडेंट इतने खत्रनाक होते हैं जिनने देखकर लोगों की रूख आप जाती है, क्या आप सोच सकते हैं कि एक छुटी सी बच्ची को कुई कार कुचल दे और बच्ची को खरोज भीना आय यह एक तरह का चमतकार ही है, शोश सकते हैं कि कार का पईया उबर से गुज़ने के बाद बच्ची बड़े आराम से उठ खड़ी होती है और वहां से चली जाती है जिसने भी यह वीडियो देखा उसकी आखों को खुली की खुली रह गई शोशल मेडिया यूजर्स को भी इस वीडियो को देखकर भरोसा नहीं हो रहा है इस हाथसे को देखकर जहां एक तरफ लोगों के रोंटे खड़े हो रहे हैं वहीं किसी को भी चमतकार पर यकीन नहीं हो रहा है वीडियो को IPS अधिकारी दिपांशू काबरा ने अपने ट्वी लापड़वाही बर्ती जिसका नतीजा बच्ची के लिए प्रांध धातक हो सकता था तमाम छूटी बड़ी खबर देखने के लिए देखते रहे वडार 24 न्यूज